नमस्कार दोस्तों, मैं ashwani pandey, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। Now India ने क्या किया है, जो यूएस से MQ-9B drone लिया था लीज पर 2022 में, उसकी टाइमिंग एक्सटेंड कर दी थी और ज़्यादा दिनों के लिए उसको लीज पर कर लिया था। उसको अब डिप्लॉय कर दिया है LAC के पास में, जब से चाइना और इंडिया की आर्मी के बीच झड़प हुई है अरुणाचल प्रदेश में, उसके बाद से। लेकिन इसके बाद में चाइनीज़ मीडिया इस पर बहुत ज़्यादा आर्टिकल छाप रही है। चाइनीज़ मीडिया का कहना है कि जो सेंट्रल एटॉमिक्स कंपनी है अमेरिका की, उसका MQ-9B जो गार्डियन ड्रोन है, उसको जो इंडिया ने LAC के पास में डिप्लॉय किया है, वो सिर्फ सर्विलांस में काम आ सकता है और वो स्ट्राइक नहीं कर सकता है, इसमें वो कमज़ोर है। खैर, इसका जवाब मैं अभी कुछ देर में बताऊंगा कि कैसे वो स्ट्राइक करता है। इसका एक बहुत बेस्ट एग्जांपल है। इंडिया ने क्या किया था, MQ-9B जो सी गार्डियन ड्रोन है वो इंडियन नेवी में 2020 में एक साल के लिए लिया था लीज पर, और उसके बाद में उसको एक्सटेंड कर दिया और वो ज़्यादा टाइम के लिए है। ऑलरेडी इंडियन फोर्स में उसने 10,000 घंटे से ज़्यादा सर्विस दे दी है। तो इस बारे में तो अभी बाद में बात करेंगे। लेकिन pointing out that the deployment of US made drones along LAC at the Chinese media has claimed that these drones are not particularly effective against the Chinese military. Chinese media noted that India is still a revised model that is only capable of surveillance and lacks strike capacity. तो भैया इनका कहने का मतलब यह है कि ये स्ट्राइक नहीं कर सकता है। अलकायदा का एक लीडर था, चीफ था, अल जावरी, आप लोगों ने नाम सुना होगा। क्या हुआ था, पाकिस्तान में बैठकर अमेरिका ने MQ-9 उड़ाया और सेंटर ऑफ काबुल में था वो, एक बालकोनी में जैसी कुछ जगह पे खड़ा था लिटरली, और बहुत ऊंचाई से स्ट्राइक करके उसको एक ही वॉर में उसका काम तमाम कर दिया। ये है इसकी कैपेबिलिटी, कैपेसिटी किसी के ऊपर स्ट्राइक करने की। चाइनीज़ मीडिया कह रही है नहीं जी वो तो लैक ऑफ कैपेसिटी है स्ट्राइक करने में, तो ये चाइना कह रहा है। लेकिन इंडिया ने अभी उसको डिप्लॉय कर रखा है LAC के पास में। और वैसे भी चाइनीज़ मीडिया एक प्रोपोगंडा मीडिया होती है, हम लोग जानते हैं ये इस बात को। लेकिन इसके अलावा उन्होंने और क्या-क्या कहा है उसको मैं आपको बता देता हूँ। चाइनीज़ मीडिया का कहना है कि इंडिया जो ये तीस MQ-9B खरीदने वाला है यूएस से, ये अराउंड 3 बिलियन का पड़ेगा, यानी प्रत्येक एक ड्रोन 100 मिलियन रुपए का पड़ेगा। ये इक्वल होगा जो PLA यानी पीपल्स लिबरेशन आर्मी जो है चाइना की, उसकी जो J twenty stealth fighter jet है उसका भी प्राइस 100 मिलियन के आसपास ही है। तो इस हिसाब से इंडिया एक ड्रोन इतने रुपए का ले रहा है जितने में J twenty stealth fighter jet आ जाता है। मतलब उनका कहने का यह है कि बहुत एक्सपेंसिव है, वेस्टर्न कंट्रीज़ इंडिया को लूट रही हैं इस मामले में, और वो लैक ऑफ कैपेसिटी है स्ट्राइक करने के मामले में, ये चाइनीज़ मीडिया कहने की कोशिश कर रहा था। और इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि ये तो छोड़ो, अब उसकी बात कर लेते हैं, उन्होंने जो डिप्लॉय कर रखा है उसको हम कैसे हैंडल करेंगे। Chinese military extensive area of anti drone capabilities. It's also claimed that the Chinese type 625AA gun missile integrated weapon system can neutralize India's drone. ये एक मिसाइल सिस्टम है, अब उस मिसाइल सिस्टम के बारे में आपको समझा देता हूँ। अभी नया नया है, बहुत कूद रहे हैं उसके बल पे। है क्या वो, उसका नाम है, मतलब शॉर्ट नेम है उसका Six twenty five ये गन मिसाइल सिस्टम। तो इसमें क्या होता है कि पाँच सात आठ ऐसे होल वाले गन लगाए जाते हैं, पाइप टाइप का कुछ सिस्टम होता है, उसमें पाँच सात आठ गन अंदर सेट होते हैं। वो दूर से देखने में लगता है कि एक ही चीज़ है, लेकिन उसके अंदर आठ होल होते हैं और उस आठ होल में पच्चीस एम एम का जगह होता है उस होल के अंदर। उससे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी स्पीड में गोलियां छोड़ी जा सकती हैं लिटरली वो ड्रोन को हिट करने के लिए। तो चाइनीज़ मीडिया का कहने का मतलब है कि इसके अगेंस्ट में हम इससे इसको न्यूट्रलाइज कर देंगे, यानी मारकर गिरा देंगे। जो MQ-9B है, अब ये M Q nine B, M Q nine ये, ये इसके सीरीज हैं, इसके बारे में आप ज़्यादा कंफ्यूज मत करना। और वैसे भी बताऊं एम क्यू नाइन ये या भी कुछ भी दे लो, जो इस टाइम पे प्रेजेंट टाइम में दुनिया भर में ड्रोन है उन सब में ये लीडिंग में है, यानी इससे अच्छा ड्रोन इस पूरी पृथ्वी पे है ही नहीं फिलहाल के लिए। इतना ज़्यादा ये एडवांस लेवल का है। जनरल एटॉमिक्स एरोनॉटिकल सिस्टम ने बनाया है इसको अमेरिका के, इसीलिए इतना ज़्यादा महंगा है। हालांकि इंडियन गवर्नमेंट इसके बारे में जो डील कर रही है उसके बारे में मैं आपको समझा रहा हूँ कि क्या मैटर है और इंडिया इतना महंगा होने के बावजूद इसको खरीदने की क्यों कोशिश कर रहा है। इसके पीछे एक बहुत बड़ा माइंडसेट है इंडियन आर्मी का। अब बात कर लेते हैं कि ये जो कह रहे हैं उसका क्या मतलब है। यूरो एशियन टाइम ने एक रिपोर्ट छापी थी, उसके हिसाब से बीजिंग अनवेल्ड ये new air defence system armed with missiles and ये Gatling style cannon at this year's Zhuhai air show. तो वही है गेटलिंग जो सिस्टम है, ये वही होता है कि पाँच सात गन एक ही गन में सेट होती हैं और वो साथ में छोड़ती हैं बहुत सारे गोलियां, तो इस वजह से वो ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। The air defence system is jointly developed by the Chinese South Industries Group Corporation CSGC and China North Industries Group Corporation और Norinco and it's known as the type of 625 EAA gun missile integrated weapon system. वही मैं कह रहा था, इसका शॉर्ट नेम है 625 EAA gun missile system. तो ये इनका चाइना का नया एयर डिफेंस सिस्टम है और ये कह रहे हैं इससे मार के गिरा देंगे हम MQ-9 ये भी जो भी होगा उसको, जो इंडिया ने डिप्लॉय कर रखा है LAC के पास में। और ये कह रहे हैं हमारे पास भी ड्रोन है। जो इनका चोगांदू मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसका ये लोग अपने आपसी भाषा में इसका जो लोकली नाम ये लोग बोलते हैं लोंग फैमिली। तो लोंग फैमिली का जो ड्रोन है वो कह रहे हैं कि जो पहले यूज कर रही है पीपल्स लिबरेशन आर्मी, उसका जो कैपेबिलिटीज़ है वो कंपेरेबल है MQ-9B से। अब इनको कौन समझाए कि MQ-9B दुनिया का सबसे मॉडर्न और सबसे ज़्यादा ताकतवर ड्रोन है, अनमैन्ड एरियल व्हीकल है। अब रही बात इंडिया इतना महंगा क्यों खरीद रहा है, इसके पीछे बहुत सारे रीजन है। चीफ ऑफ नेवल स्टाफ हैं एडमिरल आर हरिकुमार, उन्होंने कहा था कि देखो हम इसको इसलिए खरीद रहे हैं, इसका नेगोशिएशन चल रहा है, हम 30 खरीदेंगे ओबियसली, और इसका प्राइस जो है वो भी 3 बिलियन में है, यानी प्रत्येक एक ड्रोन लगभग में 100 मिलियन रुपए का पड़ेगा, तो काफ़ी महंगा है। लेकिन उन्होंने कहा था कि हम ये बात कर रहे हैं कि 60% जो इसका असेंबलिंग है वो इंडिया में हो। और हम ये चाह रहे हैं कि टेक्नोलॉजी हमें ट्रांसफ़र की जाए तब हम खरीदेंगे, ऐसे नहीं खरीद रहे कि भैया हमें दे दो कल को ख़राब हो गई तो हम आपके पास आएंगे। टेक्नोलॉजी हमें ट्रांसफ़र की जाए, साठ परसेंट इसकी जो असेंबलिंग है वो इंडिया में होगी। इन द फ्यूचर आप drdo के साथ कोलिबरेट करके MQ-9B या सी जो भी बनाना होगा वो इंडिया में बनाओगे। अगर इस बात पे आप राज़ी हो जाते हो तो ही हम आपका ये खरीदेंगे, आर हरि कुमार ने कहा था। और उन्होंने ये भी कहा था the Indian Navy has been enhancing its surveillance capabilities to keep an eye on expanding Chinese activities such as the frequent forays of PLA warship into the Indian Ocean region. और जो ये MQ-9B है इसमें नाइन हार्ड पॉइंट्स हैं। इसके अलावा ये इक्कीस सौ पचपन किलोग्राम का एक्सटर्नल कार्गो भी लिफ्ट कर सकता है और ये काफ़ी अच्छा है इन मामलों में। अगर देखा जाए तो ये बहुत बड़े हथियार को लेकर, मिसाइल्स वगैरह को लेकर ऊपर जा सकता है और उसके बाद में सटीक निशाना लगाकर ये हिट कर सकता है। इसका बहुत बेस्ट एग्जांपल यही है कि जो चीफ मारा गया था अलकायदा का काबुल में, वो लिटरली एक ही बार में निपट गया था, जबकि वो बिल्कुल खुली सी जगह पे नहीं खड़ा था और बहुत ऊपर से मारा गया था। बाद में तालिबान ने लिटरली पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा परेशान किया, क्योंकि पाकिस्तान की ज़मीन यूज हुई थी उस ड्रोन को उड़ाने के लिए, क्योंकि ओबियसली अफगानिस्तान से वो नहीं उड़ाया गया था, उड़ाया तो वो पाकिस्तान से ही गया था, लेकिन यूएस द्वारा उड़ाया गया था। और ये भी कहा जा रहा है कि जो MQ-9B deal है वो अगर एक बार कंप्लीट हो जाती है तो ये It will be one of the leading symbol of the India-US Defense Corporation. It will also be the first time that the combat and surveillance drones has been assembled outside the United States. इससे पहले यूएसए ने किसी को ये टेक्नोलॉजी दी ही नहीं है। इंडिया क्या है, देखने में लग रहा है कि तीस ड्रोन खरीद रहा है, लेकिन एक्चुअल में जो प्राइस पे कर रहा है इंडिया वो तीस ड्रोन के प्राइस नहीं पे कर रहा है। अगर आप देखोगे तो उसमें ये साफ दिख रहा है कि टेक्नोलॉजी की प्राइस पे कर रहा है, कि टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी है MQ-9B की, दुनिया में इसके मुकाबले के ड्रोन है ही नहीं। तो इस वजह से इसका सर्विलांस सिस्टम बहुत एडवांस है, इसका स्ट्राइक सिस्टम बहुत एडवांस है। और चाइनीज़ मीडिया जो बकवास कर रही है, इनका काम ही यही है, क्योंकि इनको इसीलिए पैसा मिलता है, वो सरकारी मीडिया है तो ये ऐसे ही बोलेगी। ओबियसली इंडिया इनसे तो सलाह लेकर ऐसा कुछ करेगा नहीं। उनको दर्द ही इसी बात का है कि इंडिया ऐसा कर लेगी और इन द फ्यूचर अगर उसके पास टेक्नोलॉजी आ गया तो ये और प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, क्योंकि ड्रोन जैसे मामले में इंडिया बहुत पीछे है, बहुत बहुत पीछे है। अब ड्रोन का इस तरह से यूज है कि यूक्रेन में रसिया पे भारी पड़ गया यूक्रेन, क्योंकि उसके पास बहुत अच्छे लेवल के ड्रोन प्रोवाइड करा दिए टर्की ने। टर्की जैसे कंट्री ड्रोन के मामले में लीड कर रही हैं और इंडिया काफ़ी पीछे है। तो इस वजह से अगर इन द फ्यूचर तीन बिलियन रुपए खर्च भी हो जाते हैं इंडिया के तीस ड्रोन लाने में, पर ड्रोन पे सौ मिलियन रुपए पड़ जाते हैं, लेकिन अगर टेक्नोलॉजी इंडिया में आ जाती है तो ये बहुत ग्रेट न्यूज होगी। फिलहाल के लिए जो MQ-9B का दो ड्रोन इंडिया ने लीज पे ले रखा है वो LAC पे तैनात है सर्विलांस के लिए। जो मूवमेंट होती है पीपल्स लिबरेशन आर्मी की चाइना के, उसको अच्छे से मॉनिटर करने के लिए। बाकी ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।